हेलो डियर फ्रेंड्स, आपका वेलकम है Biowale GURUJI चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की class में हिंदी मीडियम के लिए NCERT का समरी का part 4 लेकर आया हूँ, जिसके अंतर्गत हम सजीव जगत, जगत का भाग 4 पढ़ेंगे और इसमें हम पढ़ेंगे NCERT से संबंधित जो लाइंस हैं वो जो नीट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर NCERT का समरी भी पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की class में हम पढ़ेंगे सजीव जगत यानी living world के अंदर जो वर्गीय की सहायक साधन है यानी जो taxonomic aids हैं उनके बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए, वर्गीय की सहायता जो साधन है यानी taxonomic aids हैं ये क्या होते हैं? तो बोले वर्गी के, ये वर्गीकी के अध्ययन के मुख्य स्रोत हैं, मेन सोर्स हैं तथा पौधों एवं प्राणियों के वास्तविक नमूने इसमें आवश्यक होते हैं, यानी प्लांट और एनिमल रियल के अंदर उनके नमूने, उनके सैंपल चाहिए होते हैं इसके अंदर। और साथ में आप कह सकते हैं ये अध्ययन की मौलिक तथा वर्गीकरण विज्ञान के प्रशिक्षण के लिए आवश्यक है, यानी हमें स्टडी करनी है फंडामेंटल स्टडी या फिर वर्गीकरण जो विज्ञान है यानी जो taxonomy है, यानी जो systematics है, उसके ट्रेनिंग के लिए ये आवश्यक होती है। यानी वर्गीकी जो सहायता साधन है, टैक्सोनॉमिकल एड हैं, वो किसके लिए आवश्यक हैं? वर्गीकरण विज्ञान यानी जो systematics है उसकी ट्रेनिंग के लिए ये आवश्यक है और साथ में जो फंडामेंटल स्टडी है उसके लिए भी ये यानी मौलिक जो अध्ययन है उसके लिए भी आवश्यक है। इसमें पौधों में प्राणियों के नमूने इसके अंदर हम कलेक्ट करते हैं इन सा-, वर्गीकी सहायक सहायता साधनों के अंदर, और इनका उपयोग क्या है कि जीवों के वर्गीकरण में ये सहायक होते हैं, यही इनका उपयोग है। तो फ्रेंड्स देखिए कौन कौन से taxonomic aids हैं। तो यहाँ समरी की अगर बात करें तो हमें पहले तो ये पता होना चाहिए कि herbarium, वनस्पति उद्यान, संग्रहालय, प्राणी उपवन या चिड़ियाघर और कुंजी, ये मेन रूप से कुछ taxonomic aids हैं, कुछ वर्गीकी सहायता साधन है जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो पहला है herbarium. क्या है दोस्तों? herbarium. herbarium यानी प्लांट से रिलेटेड है। तो इसके अंदर क्या होते हैं? पौधों के नमूने कागज के सीट पर परिरक्षित किए जाते हैं, प्रिजर्व रखे जाते हैं और उस सीट को बोलते हैं दोस्तों herbarium सीट। यानी herbarium में क्या बनती है? एक herbarium सीट बनती है जिसमें पौधों के नमूने कागज की सीट पर परिरक्षित रख लिए जाते हैं और उस पर एक लेबल लगा दिया जाता है। उस लेबल पर तिथि, स्थान, एकत्र करने वाले का नाम, पौधे का वानस्पतिक नाम, स्थानीय नाम, इंग्लिश नाम, पौधे की family है ना, कलेक्टर का नाम जो इकट्ठा कर रहा है उसका नाम, सब सब कुछ लिखा जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो herbarium है वर्गीकी के अध्ययन के लिए यूज होता है, लेकिन ये तत्काल संदर्भ तंत्र है, क्विक रेफरल सिस्टम है, हाथों हाथ इसको यूज किया जा सकता है। यानी एक herbarium में जाके हम किसी भी प्लांट species के बारे में बहुत जल्दी से कुछ इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, तत्काल संदर्भ तंत्र। herbarium क्या है? तत्काल संदर्भ तंत्र, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अब वनस्पति उद्यान इन botanical garden, तो इसमें तो जीवित पौधों का संग्रहण होता है। herbarium के अंदर तो परिरक्षित पौधे थे, लेकिन यहाँ जीवित पौधों का संग्रहण होता है। उदाहरण देख लीजिए, botanical garden क्यू जो इंग्लैंड के अंदर है, ऐसे इंडियन, इंडियन botanical garden जो हावड़ा यानी भारत में है, इंडिया में है, और national botanical research institute NBRI ये भी लखनऊ भारत के अंदर है। तो फ्रेंड्स ये कुछ फेमस एग्जाम्पल है एनसीईआरटी के वनस्पति उद्यान के बारे में। और फिर आता है संग्रहालय। संग्रहालय यानी museum, जो हमें पता है शैक्षिक जो संस्थान है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, लाइक स्कूल एंड कॉलेजेज, विद्यालय और कॉलेजेजों के अंदर ये होते हैं। और यहाँ पे परिरक्षित पौधे व प्राणियों के नमूने रखे जाते हैं, यानी पौधे भी रखे जाएंगे और प्राणी भी, यानी उनके नमूने रखे जाएंगे, जीवित नहीं है वो, परिरक्षित करके प्रिजर्व रखे, यानी पौधों और एनिमल्स को, यानी प्लांट और एनिमल्स को प्रिजर्व रख के उनके अंदर रखा जाता है, सैंपल्स को रखा जाता है। और यहाँ पर इसके अंदर क्या है, कंकाल भी शामिल है, प्राणियों के कंकाल को भी रखा जाता है, जैसे ह्यूमन का कंकाल है या फिर अन्य प्राणी का जो कंकाल है वो भी संग्रहालय में रखा रहता है। फ्रेंड्स ये ध्यान रखना है, कंकाल इसमें शामिल है बिकॉज ये कई बार आ जाता है, है ना, संग्रहालय का ही पार्ट है ये। फिर इसके बाद में देखिए प्राणी उपवन अथवा चिड़ियाघर, यानी जो आप कह सकते हैं जो zoological park है वो क्या है, तो zoological park मतलब यहाँ एनिमल से रिलेटेड है, तो वन्य आवासी जीवित प्राणी इसके अंदर होते हैं, रखे जाते हैं, यानी जो जंगल में रहने वाले प्राणी हैं उनको ही इनके अंदर एक आवास में रखा जाता है और मानव की देखरेख में यहाँ पर रखते हैं इन प्राणियों को। अब मानव की देखरेख में क्यों रखते हैं, ताकि वन्य जीवों की आहार प्रकृति और उनके व्यवहार के बारे में सीखने को यहाँ पर मिलता है। भाई उनको एक ऐसे सुरक्षित वातावरण में रखा जाता है, क्या रखा जाता है, सुरक्षित वातावरण में रखा जाता है और मानव की देखरेख में रखा जाता है और फिर वहां उनके आहार की प्रकृति और व्यवहार के बारे में अध्ययन किया जाता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर जो चिड़ियाघर है उसमें प्राकृतिक आवास जैसी ही परिस्थितियां बनाई जाती हैं, यानी चिड़ियाघर के अंदर जो उनका नेचुरल आवास था वैसे के वैसे zoological park में उनको आवास प्रोवाइड किया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। फिर उसके बाद में देखिए कुंजी अथवा चाबी जो नेक्स्ट वर्ग की सहायता साधन है, जिसको आप कह सकते हैं जो की बोलते हैं, तो ये क्या है, तो बोले पौधे तथा प्राणियों की पहचान करने में इनको यूज करते हैं, यानी कि किसके लिए यूज आती है, पौधों तथा जो प्राणी है यानी प्लांट और एनिमल के identification में यूज होती है। अब किस आधार पर यूज होती है कि समानताओं व असमानताओं पर आधारित होती है, कि किस पर आधारित होती है, सिमिलरिटी और डिसिमिलरिटीज पे, यह आपको ध्यान रखना है कि किस पे आधारित होती हैं। अब फ्रेंड्स ये जो की होती है यानी जो कुंजी होती है ये विपर्यासी लक्षणों के जोड़े पर आधारित है, यानी आप कह सकते हैं एक कुंजी के अंदर जो विपर्यासी लक्षण है यानी जस्ट ऑपोजिट लक्षण होते हैं उनका एक जोड़ा बना होता है जिसको हम युग्मित या कपलेट बोलते हैं, और इस जोड़े का जो प्रत्येक जो भाग है जिसको हमने लीड बोला था, प्रत्येक स्टेटमेंट को लीड बोलते हैं, और इस जोड़े में दो विपरीत कथन होते हैं, एक सत्य होता है एक असत्य होता है हमारी उस पर्टिकुलर जीव के लिए। तो अब यहां पर हम कह सकते हैं कि कुंजी में प्रत्येक जो कथन है वो मार्गदर्शन का कार्य करता है, यानी एक तरीके से ये एनालिटिकल इन नेचर होता है, यानी एक तरीके से विश्लेषणात्मक प्रकृति होती है इसकी। कुंजी की क्या होती है, विश्लेषणात्मक प्रकृति। क्या होती है दोस्तों, विश्लेषणात्मक प्रकृति होती है, विश्लेषणात्मक प्रकृति यानी एनालिटिकल इन नेचर। कीज क्या होती हैं, एनालिटिकल इन नेचर, यानी इनसे हम काफी अध्ययन कर सकते हैं, काफी एनालिसिस कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स कुछ ऐसे ही दूसरी चीजें भी हैं, दूसरे जो एड्स हैं वो भी हैं जिनमें कुछ बुक्स शामिल हैं। तो जो flora है वो क्या है? तो बोले flora एक पुस्तक है। flora क्या है दोस्तों? एक पुस्तक है। और इस पुस्तक में क्या लिखा होता है? बोले किसी क्षेत्र विशेष के पौधों व उनके वास स्थानों के बारे में जानकारी होती है। यानी स्पेशली यहाँ जंतुओं के बारे में नहीं, पौधे और उनका वास स्थान, यानी कहाँ पर कितने तो टाइप के पौधे हैं और वास स्थान क्या है, यानी पौधों की species की सूची होती है, कौन कौन सी species उस एरिया के अंदर है, किसी भी क्षेत्र विशेष की बात हो रही है यहाँ पर फ्रेंड्स। तो ये आपको ध्यान रखना है। flora मतलब पौधों से रिलेटेड एक पुस्तक है, उसके अंदर पौधों का जो वितरण लिखा हुआ है, उसकी species की संख्या लिखी हुई है, साथ में उसके वास स्थानों के बारे में लिखा हुआ है। अब ऐसे एक नियम पुस्तिका होती है, हिंदी में नियम पुस्तिका, अंग्रेजी में manual बोलते हैं, मतलब इसमें नियम लिखे हुए हैं। क्या नियम लिखे हुए हैं? बोले किसी भी क्षेत्र विशेष में पाई जाने वाली species को पहचानने में वो नियम सहायता करते हैं। तो manual के अंदर किसी भी क्षेत्र विशेष में पाई जाने वाली species के identification यानी पहचानने के लिए कुछ नियम होते हैं, वो manual होता है। monograph, मोनो में मोनो आ रहा है मतलब सिंगल, एक, तो आप कह सकते हैं किसी एक taxon की जानकारी इसके अंदर होती है monograph. monograph क्या होता है कि पर्टिकुलर किसी एक taxon के बारे में होता है फ्रेंड्स। ऐसे सूची पत्र जिसको catelogue बोलते हैं, यानी इसमें सूची होती है। बोले सूची किसकी होती है, लिस्ट किसकी होती है? बोले जीवों के नाम की कुछ पुस्तकें हैं जो पादपों जंतुओं के बारे में है और चित्रों की एक तरीके से सूची होती है जिसको हम बोलते हैं catelogue. तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये वर्गीकी सहायता जो साधन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी यहाँ से कई बार क्वेश्चन आता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट class थी। तो इस तरीके से हमने सजीव जगत का यानी जो living world के जो चारों पार्ट पढ़ लिए, यानी living world का एक तरीके से NCERT के हिसाब से समरी बना के रिवीजन कर लिया है। अब हम नेक्स्ट चैप्टर पे चलेंगे। तो फ्रेंड्स ऐसे आपको class मिलती रहेगी, उम्मीद है class पसंद आ रही होगी। और ये class आप कह सकते हैं इसको जस्ट आपको वॉच करना है, जिसने NCERT पढ़ रखी है उसको वॉच करना है ताकि फटाफट से रिवाइज हो जाए और नीट के लिए स्पेशली काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट class में ऐसी class के साथ में। Thank you.